biharpanchayatchunav में तृतीय चरण में नामांकन की प्रक्रिया लगभग समाप्त होने पे है। bihar panchayatchunav को कवर करने अभी हम निकले हैं और विक्रम विधानसभा के saidabad kanpa panchayat में अभी हम हैं। यहाँ पंचायत में घूमने के दौरान अभी हमें यहाँ के मुखिया पार्वती देवी के पुत्र विवेक सुंदरम जी मिले हैं। आइए इनसे जानते हैं कि इस पाँच साल में इनके द्वारा क्या किया गया, जनता के बीच जाके अब ये अपने किस जो है कार्य को रख रहे हैं और जनता इन्हें अब क्यों दोबारा लाए। विवेक सुंदरम जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे।
धन्यवाद।
क्या काम किए हैं इस पाँच साल में कि आपको जनता दोबारा वोट दे?
जो भी कार्य हुआ है उसको मैंने पूरा किया है और वर्तमान में आप हमारे पंचायत के ग्राम लहलादपुर में खड़ा है। यहाँ जब मैं आज से पाँच साल पहले जब यहाँ आया था चुनाव प्रचार में, तो मेरी टू व्हीलर भी यहाँ तक नहीं पहुँच पाती थी जहाँ मैं खड़ा हूँ। तो भरसक मैंने यहाँ पूरा ऐसा कोशिश किया है कि हर तरह की गाड़ी आ जा सके, ऐसा विकास किया है। जहाँ आप खड़े हैं उस वहाँ भी निर्माण का, सड़क का या नली का जो भी हुआ है हमसे जितना फंड उपलब्ध हुआ उसके तहत मैंने काम किया है। आप मेन सड़क से आए होंगे, वहाँ का जो ढलाई का कार्य है वो भी हमारे द्वारा ही किया गया है वो। और जिधर भी उधर और गांव के अदर साइड में नली का निर्माण हुआ है, कहीं कहीं कार्य अधूरा है उसको भी पूरा कर लिया जाएगा। कोरोना काल की वजह से काफ़ी समय तक कार्य बाधित रहा है, जिससे कुछ कार्य अधूरे रह गए हैं, आगे उसको पूरा कर लिया जाएगा।
पंचायत में आने से पहले हम लोग काफ़ी रिसर्च करते हैं पंचायत के बारे में, कहाँ का क्या मुद्दा है, उस पंचायत में क्या चर्चा है जनता के बीच। इस पंचायत में आने से पहले, हालांकि पहले भी मैंने आपका वीडियो बनाया है, यहाँ पता चला कि कुछ कोई एक भवन है, वहाँ पे आ, आरोप है कि आपके द्वारा जो है धांधली की गई है, उस पर क्या कहना चाहिएगा?
ये जो भी आरोप है बिल्कुल निराधार है। जो भी भवन के बारे में आरोप लगाया गया है वो आरोप सर अगर जो लगा रहे हैं वो हम पे नहीं, वो सरकार पे सीधे सीधे आरोप है, क्योंकि सरकारी सिस्टम ने जाकर उस जगह का निरीक्षण कर और पूरे प्रक्रिया पर खड़ा उतरा है, तब जाकर वहाँ भवन पास हुआ है। उस भवन को बनाने के लिए लगभग एक बीघा ज़मीन का ज़रूरत है, तो जहाँ ज़मीन उपलब्ध होगा वहाँ सरकार का प्रायोरिटी है हर पंचायत में पंचायत सरकार भवन बनाना। पूर्व में भी हमारा अपना ज़मीन saidabad, जो हमारा हमारे पूरे पंचायत का बाज़ार वाला ग्राम है, मतलब मुख्यालय है, वहाँ पे मनरेगा भवन में हमने देने का दान देने का काम किया। और वर्तमान में हमारे गांव के सहयोग से, हमारे पंचायत वासियों के सहयोग से और सरकार के सारे नियम पर जब वो ज़मीन खरा उतरा, कहीं ज़मीन उतना उपलब्ध नहीं हुआ, तब जाकर वहाँ पे सरकार के सारे पदाधिकारी आकर जांच किए और उस वहाँ पर हमें बनाने का अनुमति मिला। वो हमारे रेवेन्यू विलेज लहलादपुर में बना है, जो बिल्कुल ही सही है। ये आरोप बिल्कुल ही निराधार और राजनीति से प्रेरित है।
इस पंचायत में जो अन्य प्रत्याशी हैं उनके द्वारा आप पे आरोप है कि आप इंदिरा आवास में घूस लेते हैं, शौचालय में घूस लेते हैं, कबीर अंत्योष्टि योजना करके कोई योजना है उसमें आपके द्वारा धांधली की जाती है, उस पर क्या आप कहिएगा?
अगर ऐसा आरोप है तो ये तो बिल्कुल आ, बिना मतलब का अपना राजनीति चमकाने वाला आरोप है। मेरा उस व्यक्ति से यही आग्रह है कि किसी पर गलत आरोप ना लगाएं और ख़ुद देखें कि अगर आज उस व्यक्ति को अगर किसी जनता के सामने अगर वो व्यक्ति हाथ जोड़ रहा है, हाथ जोड़कर खड़ा है, तो वो हमारे पिताजी के वजह का देन है। पिताजी के कारण वो व्यक्ति जिसके हाथ में अब मैं नहीं लूँगा, आपत्तिजनक बात है, वो अब हाथ जोड़ रहा है अपने फ़ायदे के लिए या अपने दिखावे के लिए, तो उस व्यक्ति का सारा लगाया गया आरोप निराधार है।
चलिए, एक और अंतिम में तीखा सवाल होगा। सोशल मीडिया पे पिछले दो दिनों से एक दस्तावेज जो है वायरल हो रहा है, आपके पंचायत के लोगों के पास भेजा जा रहा है। उस दस्तावेज में बताया जा रहा है कि आपके पंचायत में तमाम जो योजनाएं हैं उस उन योजनाओं का भी आपने पैसा निकाल लिया है जो योजना पूरी नहीं हुई है, उसके बारे में क्या सफाई दीजिएगा?
ये तो जहाँ तक लग रहा है कि आप पूरे सरकारी सिस्टम पर आरोप लगा रहे हैं। अगर ऐसा होता तो सरकार के द्वारा जो भी कार्य कर्मचारी पदाधिकारी काम कर रहे हैं वो सब के सब गलत है। तो ये आरोप बिल्कुल ही गलत है। लीगली कोई काम होता है, ये अनलीगल आरोप है। इस पर सरकार अगर मुझे अगर लगता है किसी को कि ये चीज़ सही है तो मेरे ऊपर केस करवाए, जाकर हमारे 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 खिलाफ वहाँ जाकर आरोप दर्ज करे। ये अभी चुनाव का समय है और चुनावी समय में ये भोली भाली जनता को बरगलाने का काम किया जा रहा है, क्योंकि पूर्व में उस व्यक्ति वैसे व्यक्तियों के द्वारा कोई भी अच्छा कार्य हमारे समाज के लिए नहीं हुआ है और वो एक अच्छे व्यक्ति का, एक अच्छे मुखिया का छवि बिगाड़ने के लिए गलत आरोप लगा रहा है। तो मुझे मेरा जनता से और सबसे पंचायतवासी से आग्रह है कि ये जो आरोप लग रहा है या जो भी ये सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है ये बिल्कुल निराधार है। और अगर किसी को भी संतुष्टि के लिए संतुष्टि चाहिए तो जाएं और पंचायती राज या अपना ब्लॉक के वीडियो या किसी के पास जाकर वहाँ पता करें कि क्या हुआ है या नहीं हुआ है।
चलिए, ये तो आपने बताया कि जो आरोप लग रहा है वो गलत है। अब हमको ये बताइए कि वो दस्तावेज है क्या?
वो दस्तावेज़ एक्चुअली 2021-22 का अपलोड किया गया योजना है जो भविष्य में उस पर कार्य होगा। ये ऐसा आदेश पंचायती राज के द्वारा निकाला गया था जब बिहार के सारे मुखिया का कार्यकाल ख़त्म हो गया था और कोरोना की वजह से, कोरोना काल की वजह से चुनाव मार्च में स्थगित हो गया था। तो सभी लोगों के लिए एक अध्यादेश लाया गया जिसमें परामर्शी समिति के द्वारा पंचायतों में काम कराने का अध्यादेश पारित हुआ। उसके तहत सरकार ने यह कहा कि सभी मुखिया जी लोग अपने आम सभा के कर या मतलब जो भी है उसको एक मेंटेन कर ब्लॉक में जो भी योजना है वो अपलोड करवा दें, उसी योजना पर आने वाले वर्षों में कार्य होगा।
या सरल शब्दों में कहें कि वो एक सूची है योजनाओं की जो करने, करना बाकी है या जो, जो हो भी चुका है। ऐसा नहीं है कि उस सूची के सभी योजनाओं का पैसा निकला है।
जी नहीं, वो उस पर किसी भी योजना पे भी कार्य कार्य ही नहीं हुआ है, वो सब के सब नई योजना है, क्योंकि मार्च एंडिंग के बाद किसी भी तरह का कोई भी हमारे पंचायत में पैसा निकासी नहीं है। अगर कुछ पैसा निकासी हुआ है तो वो मा, मास्क का है, जो बिहार सरकार और हमारे माननीय मंत्री सम्राट चौधरी के द्वारा कहा गया था मास्क वितरण के लिए, वो भी जीविका के अकाउंट में गया है वो भी पैसा।
जाते जाते ये बताइए कि अब जब इस बार भी आप मान लिए कि चुनाव जीत गए तब क्या कीजिएगा, पाँच साल का क्या टारगेट है आपका?
सबसे पहले तो अपने, अगर मैं ऐसा होता है या होगा ही तो अपने सभी जनता के प्रति हमेशा नमन रहूँगा, पूरा परिवार अपना भाईचारा बना के रहूँगा और विकास कार्यों को और बढ़ चढ़ के जो भी कार्य मेरे द्वारा अधूरा रह गया है और नली गली या जो भी है ये समस्याओं को दूर करूँगा। और गलती मेरे से पाँच साल में हुई होगी, इसलिए मैं सभी पंचायत वासियों से ये भी कहूँगा कि उसके लिए मुझे क्षमा करें, लेकिन आने वाले वर्षों में मैं आपके द्वारा जो भी शिकायत है उसको दूर करने का काम करूँगा।
चलिए, तो ये saidabad kanpa panchayat के मुखिया पार्वती देवी के पुत्र विवेक सुंदरम हैं। अभी हम लोग saidabad kanpa panchayat में हैं। इनके द्वारा जो तमाम वादे किए जा रहे हैं उसकी भी जांच होगी और हम जो है इस पंचायत के हर गांव में घूम के आपको दिखाने का काम करेंगे कि इनके द्वारा जो किया गया वादा है, इनके द्वारा जो बताया गया अभी योजना का जो इन्होंने चर्चा किया है वो कहाँ तक सत्य है। तो फिलहाल इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। मेरा नाम राकेश है और आप PrayasNews देख रहे होंगे। धन्यवाद।